नमस्कार सातियों, PEO, UCO तता अधिकारी मोदे यदि अपनी स्कुल विजिट रिपोर्ट देखना चाते हैं तो शाला धरपन के स्टाफ इंडो पर मोडूल प्रारम किया जा चुका है यदि आप इस मोडूल पर कारिक करने की प्रक्रिया जानना चाते हैं तो इस वीडियो को बिना स्किप किये पूरा अवश्य देखेगा और साथ में यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके गंटी वाले बेल आइकन को दबा कर आल पर भी प्रेस की आपको चैनल पर मेरी और से प्रेशित किये जाते रहेंगे चलिए सातियों जानते हैं शाला धरपन के स्टाफ इंडो से स्कुल विजिट रिपोर्ट देखने की प्रक्रिया शाला धरपन के स्टाफ इंडो से स्कुल विजिट रिपोर्ट देखने के लिए आपको शाला ध क्या करना है आपकी staff login की NIC ID जो भी है वो NIC ID आपको यहाँ पर enter कर लेनी है then आपने आपके staff login के जो password डिजाइन कर रहे हैं वो password आपको यहाँ पर enter कर लेना है फिर आपको यहाँ एक capture calculation दिखाए देगा इस capture calculation को आपको same to same यहाँ पर enter कर देना है then आपको सबसे अंत में option मिलेगा login का तो आप यहाँ login पर क्लिक कर लिजेगा तो आप शाला दरपन के staff window से swim को login करेंगे इस तरह की information आपके सामने आ जाएगी अब आपको क्या करना है school widget report को check करना है तो उसके लिए आपको यहाँ बहुत सारे option दिये हुए है तो इन option को आपको scroll up कर देना है जैसे आप option को scroll up करेंगे आपको यहाँ एक tape देखने को मिलेगी संबलन name से तो आपको इस tape पर click कर लेना है जैसे आप यहाँ पर click करेंगे आपके सामने नया option open होकर आ जाएगा संबलन widget view report name से तो आपको इस पर click कर लेना है जैसे आप यहाँ पर click करेंगे अब आपके सामने इस तरह की information आएगी तो सबसे पहले आपको यहाँ year select करने के लिए कहा जाएगा तो जिस भी year की आप information देखना चाते हैं वो year आप यहाँ से select कर लिजेगा देन आपको यहाँ month select करने के लिए कहा जाएगा तो आप यहाँ पर click किजेगा month की information आपके सामने आ जाएगी अब जिस भी month की आप widget report देखना चाते हैं उस month को आप यहाँ से select कर लिजेगा देन आपको यहाँ option मिलेगा next का तो आप next पर click कर लिजेगा अब आपके सामने इस तरह की information ओपन होकर आएगी तो यहाँ सबसे पहले आपको visited date बताये जाएगा आप कौन सी date को विजिट करने गए थे वो date आपको यहाँ पर display की जाएगी आपका name आपको यहाँ पर display हो जाएगा आपने कौन से कारेले को विजिट किया है उसका name आपको यहाँ display होता रहेगा कारेले की category आपको यहाँ बताई जाएगी उस कारेले में principal कौन था या HM कौन था उनका name आपको यहां display किया जाएगा और कार्या लेके HM के या principal के mobile number भी आपको यहां display किया जाएगे school का management भी आपको यहां बता दिया जाएगा अब आप प्रतिय एक विद्ध्या लेकी जो भी report आपके सामने आ रही है यदि उस report को detail में देखना चाते हैं तो AC condition में आपको यहां एक option दिया हुआ है view का तो आप यहां view पर click कर लिजेगा जैसे view पर click करेंगे जो जो भी information आपने शाला संबलन एप के माध्यम से विजिट करते समय प्रवाइड करवाई होगी वो सारी information आपके सामने open होकर आ जाएगी उम्मित करता हूँ सात्यों जानकारी आपके लिए उपयोगी रहेगी और यदि जानकारी आपके लिए उपयोगी रहे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक अवश्य कीजेगा और हाँ सात्यों इस वीडियो को हमारे प्रत्यक सात्य तक पहुचाने का कस्थ कीजेगा ताकि उनको भी जो इस वीडियो का लाब है वो मिल सके और यदि आपको कोई मुझे तकनीकी साहिता चाहिए तो प्लीज कमेंट बोक्स में कमेंट करके बताईएगा मैं निश्चिति आपके कमेंट का जवाब देने का प्रयास करूँगा मिलते हैं सातो इसी तरह के इंपोर्टेंट टोपिक के साथ अब तक के लिए जेहिन जे बारत